सुप्रभात दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे channel tricky chemistry basics by Suman Negi में। तो आज हम पढ़ेंगे विलयन भाग छः, जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं सांद्रता की एक्सप्रेस करने की कुछ विधियाँ। तो पांच वीडियो मैं पहले ही पोस्ट कर चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाएं और ये जो आई बटन है उसमें आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट और उसमें सारी वीडियोस को आप देखें। बहुत ही ईजीएस्ट वे में मैंने कोशिश की है कि आपको समझाऊं, क्योंकि ये चैप्टर काफ़ी टिपिकल है और लेबोरेटरी में भी काफ़ी यूज़ होता है और सभी फील्ड में यूज़ होता है, क्योंकि लैब जहाँ होती है वहाँ ये चीज़ें यूज़ होती ही हैं, तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी इससे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं सांद्रता को प्रदर्शित करने की चार और मेथड्स। तो पहला उसमें हम पढ़ने जा रहे हैं ग्राम प्रति लीटर सांद्रता। अब ग्राम प्रति लीटर सांद्रता जो नाम कह रहा है वही है। ग्राम, मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर शब्द ग्राम आए तो ग्राम का मतलब है द्रव्यमान दिया है, ठीक है। प्रति मतलब बट्टे, अपॉन नीचे लिखा है लीटर, प्रति लीटर, लीटर नीचे आ जाएगा और लीटर मतलब होता है आयतन। तो नाम से ही लग रहा है ऐसी सांद्रता जिसमें क्या होगा, विलेय ग्राम में होगा और जो विलयन बनेगा वो लीटर में होगा। तो डेफिनेशन हो गई, एक लीटर, नाम से ही लग रहा है, एक लीटर विलयन में घुले, एक लीटर विलयन में विलेय के कितने ग्राम घुले हैं। सिंपल सा है, एक ग्लास पानी मैंने आपको दिया है, सॉरी एक ग्लास पानी नहीं, एक ग्लास विलयन बना के दिया है। तो उस विलयन में मैं आपसे पूछ रही हूँ कि कितने ग्राम मैंने विलेय घोले हैं, कितने ग्राम नमक घोला है, तो वही है ग्राम प्रति लीटर सांद्रता। तो फॉर्मूला हो जाएगा ग्राम प्रति लीटर सांद्रता इक्वल्स टू, देखिए ऊपर हमेशा विलेय लिखते हैं और नीचे हमेशा विलयन, क्योंकि ऊपर ग्राम लिखा है, ग्राम का मतलब ये द्रव्यमान है, विलेय का द्रव्यमान जो कि ग्राम में, और नीचे हमेशा विलयन लिखते हैं क्योंकि ये प्रति लीटर, लीटर है और लीटर होता है आयतन को शो करता है, तो हम कहेंगे विलयन का आयतन। सिंपल है, ग्राम प्रति लीटर सांद्रता इक्वल्स टू विलेय की मात्रा जो कि ग्राम में है, द्रव्यमान है, द्रव्यमान को डब्ल्यू से दिखाते हैं और विलयन का आयतन, आयतन को वी से दिखाते हैं, तो फॉर्मूला हो गया डब्ल्यू बाई वी. तो इसको डब्ल्यू बाई वी सांद्रता भी कहते हैं। इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, एक मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, द्रव्यमान आयतन सांद्रता प्रतिशत वो अलग चीज है, डब्ल्यू बाई वी प्रतिशत, यहाँ पर प्रतिशत नहीं है, क्योंकि प्रतिशत होने में गुणा सौ हो जाएगा और गुणा सौ होगा तो उस उस सांद्रता का नाम ये नहीं होगा, फिर क्या होगा उस सांद्रता का नाम द्रव्यमान आयतन प्रतिशत सांद्रता। अभी यहाँ गुणा नहीं है ना सौ, तो इसलिए सिंपल होगा इसका नाम ग्राम प्रति लीटर सांद्रता। तो अगर आपसे पूछा जाए, एक प्रश्न आपसे पूछा है 20 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है 20 ग्राम, जो ऊपर लिखा है 20 ग्राम विलेय एक लीटर विलयन में घुले हैं, सिंपल, एक लीटर विलयन में 20 ग्राम घुले हैं। आपसे बोला जाए 25 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता, मतलब 25 ग्राम विलेय किसमें घुले हैं, एक लीटर सांद्र, एक लीटर विलयन में। सिंपल है, कुछ नहीं है ग्राम प्रति। एक्चुअल में सांद्रता जो होती है, जो हम स्ट्रेंथ निकालते हैं, प्रबलता, वो अधिकतर ग्राम प्रति लीटर में ही निकाली जाती है। आगे आपको हेल्प करेगी, ज्यादा इसमें फोकस कुछ करना नहीं है। और एक चीज और मैं बता दे रही हूँ, जिस भी फॉर्मूले में वी आया है, उसका मतलब है उस फॉर्मूले में, उस फॉर्मूले की अगर बात करें, उस फॉर्मूले में अगर हम गर्म करेंगे, ताप बढ़ाएँगे तो क्या होगा, ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। क्योंकि चार्ल्स के नियम के अकॉर्डिंग ताप जो है वो आयतन पर निर्भर करता है मतलब ताप बढ़ाने पर आयतन बढ़ता है, ताप घटाने पर आयतन घटता है, ये आपने पढ़ा होगा पहले। गैसीय अवस्था वाले में। तो जहाँ जिस भी फॉर्मूले में, अभी तक मैंने जितने भी सांद्रता के फॉर्मूले बताए हैं, उसमें जहाँ पर वी आ रहे हैं, आप समझ जाइए कि ये वैल्यू जो होगी वो ताप बढ़ाने या घटाने पर परिवर्तित होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, टाइट्रेशन में यही काम आने वाला है, लेबोरेटरी में यही काम आने वाला है, वो है मोलरता। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी के बनते हैं मोलरता के भी, एनसीईआरटी के बच्चों के लिए भी। तो मोलरता को इंग्लिश में कहते हैं molarity, ठीक है, molarity. तो molarity जो होती है उसकी परिभाषा भी वही रिपीटेड बार बार, वो मैंने आपको एक लीटर विलयन बना के दिया है, एक लीटर विलयन बना के दिया है। उस एक लीटर विलयन में विलेय के कितने मोल, मोलर मतलब कितने मोल घुले हैं, जैसे यहाँ था ग्राम प्रति लीटर तो कितने ग्राम घुले हैं, वैसे मोलरता का मतलब होगा एक लीटर विलयन जो मैंने आपको बना के दिया है उस विलयन में कितने मोल घुले हैं, और वो मोल किसके होंगे, विलेय के होंगे, विलायक की तो बात ही नहीं होती, कितने विलेय के मोल घुले हैं। तो डेफिनेशन सिंपल है, एक लीटर विलयन में विलेय के घुले हुए मोलों की संख्या को मोलरता कहते हैं, सिंपल molarity. तो ये डायग्राम से शो करेंगे, देखिए एक लीटर विलयन आपको दे दिया गया है, लिखा है एक लीटर विलयन, इस विलयन में कितने विलेय डाले गए होंगे, मतलब विलेय के कितने मोल, कितने मोल विलेय उपस्थित हैं, उसी को कहते हैं मोलरता, ठीक है। तो इसी को लिख लेते हैं फॉर्मूला वाइज, मोलरता इक्वल्स टू, ऊपर हमेशा विलेय लिखेंगे, नीचे हमेशा विलयन, ये ट्रिक थी हमारी। और क्योंकि इस समय लिखा है विलेय के मोल, तो ऊपर आ जाएगा विलेय के मोल, मोल को एन से दिखाते हैं, आपको पता भी है, अपॉन नीचे हमेशा विलयन लिखते हैं क्योंकि यहाँ पर लिखा है एक लीटर, एक लीटर में घुले, और लीटर जब भी आएगा मतलब ये आयतन है, तो विलयन आयतन में हो जाएगा, ठीक है। तो विलेय के मोल बट्टे विलयन का आयतन, क्योंकि मोल को हम एन से दिखाते हैं और हाँ मोलरता को कैपिटल एम से दिखाते हैं, कंफ्यूज मत कीजिएगा, कैपिटल एम से शो करेंगे मोलरता को। और विलेय के मोल, मोल हमेशा एन से रिप्रेजेंट किए जाते हैं, अपॉन विलयन का आयतन, आयतन वॉल्यूम इंग्लिश में वी से दिखाते हैं, क्योंकि यहाँ पर लीटर लिखा है, ध्यान रखना है लीटर में है। अब मैं क्या करूँगी, क्योंकि मुझे पता है कि एन विलेय के मोल जब भी निकालने होते हैं तो इसका एक फॉर्मूला है W by G M M, gram molecular mass, या इसको कहते हैं ग्राम आणविक द्रव्यमान, ठीक है। आप एम भी लिख सकते हैं, बट यहाँ पर इसीलिए मैंने जीएमएम को फोकस किया क्योंकि एम लिखती तो ये दो एम में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो याद रखिएगा एम जो है ये कैपिटल एम, ये है मोलरता, ठीक है, molarity, जीएमएम है अणुभार, तो एन इक्वल टू होता है डब्ल्यू बाई जीएमएम, तो रख दिया वैल्यू इंटू वी क्या हो जाएगा आयतन लीटर में। लेकिन अगर आपको लीटर ना दिया, अगर आपको एमएल में दिया हो, ठीक है, कोई क्वेश्चन कर रहे हैं, उस क्वेश्चन में उसने दिया है कि इतने 100 एमएल या 500 एमएल में बना है, अगर एमएल या मिली दिया है तो आप उसको हजार से डिवाइड कर दोगे। हजार से डिवाइड मतलब आपको पता है, सॉरी हाँ तो मैं क्या कह रही थी, एक लीटर में कितने एमएल होंगे? हज़ार। एक लीटर में कितने एमएल होंगे? हज़ार। तो मैंने क्या कर दिया, हज़ार से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है? तो लीटर वाले फॉर्मूले को एमएल में बदलने के लिए हज़ार से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये फॉर्मूला बन गया, ठीक है? और तो फॉर्मूला हमारा आ गया M equal to W upon G M M into V into thousand जिसमें डब्ल्यू है विलेय का ग्राम में द्रव्यमान, ये आपको दिया जाएगा द्रव्यमान ग्राम में जी एम एम होगा विलेय का अणुभार, जो हम निकाल लेते हैं खुद से, ठीक है इंटू we होता है आयतन, विलयन का आयतन। अब इसके बाद मैं कुछ आपको मोलर की कंडीशन बता रही हूँ, आपसे पूछा जाएगा आप क्या बताएँगे, ठीक है? जैसे आपसे कहा गया है कि पाँच मोलर विलयन का मतलब क्या हुआ, तो नाम से ही लग रहा पाँच मोल घुले हैं, और जब भी मोल कहते हैं मोलर, मोलर जैसे शब्द आए मोलर आप समझ लेना एक लीटर विलयन में घुला है, तो आप कहोगे एक लीटर विलयन में अगर पाँच मोल विलेय के घोल दे तो उसको पाँच मोलर विलयन कहेंगे। क्या बोला मैंने, एक लीटर विलयन है उसमें कितना घोल दिया है विलेय का, पाँच मोलर, पाँच मोल विलेय के घुले हों तो इसको कहते हैं पाँच मोलर विलयन। ऐसे अगर मैं बारह मोलर विलयन की बात कर रही हूँ तो बारह मोलर का मतलब है एक लीटर विलयन में बारह मोल घुले हैं, किसके घुले हैं, विलेय के, सिंपल। तो इसका मात्रक होता है मोलर का, देखिएगा डब्ल्यू का द्रव्यमान क्या होता है, डब्ल्यू अगर ऐसे देखें तो एन, एन जो है एन बाई we था फॉर्मूला सिंपल वाला, एन, एन का मात्रक क्या होता है मोल, एन क्या होता है मोल है ना, वी होता है लीटर, तो मोल प्रति लीटर कह सकते हैं इसको सीधे सीधे, ठीक है, मोल प्रति लीटर। अब ये तो मात्रक हो गया। इसके बाद मोल प्रति लीटर, इसके अलावा खाली कैपिटल एम भी लिखा रहता है, यूनिट कभी कभी नहीं लिखी जाती इकाई, खाली एम लिख देते हैं, ठीक है। तो मोलर विलयन अलग अलग है। अगर सिंपल आपसे कहा जाए कि ये मोलर विलयन क्या है तो आप कहेंगे वन मोल। अगर क्वेश्चन में दिया है कि सेमी मोलर है, सेमी मतलब एक बट्टा दो, एक बट्टे मतलब एम बट्टे टू लिख सकते हैं उसे, ठीक है, एक बट्टे दो या एम बाई टू। ऐसे है पेंटी मोलर, पेंटी मतलब पांच, तो हो जाएगा एम बाई फाइव या फिर एक बट्टे पांच लिख सकते हैं आप। डेसी मोलर, डेसी नाम से ही लग रहा है, डेसी मतलब दस, एम बाई टेन या फिर एक बट्टे दस लिखे, ठीक है। ऐसे सेंटी, सेंटी मतलब सौ, एम बाई हंड्रेड विलियन, ठीक है। नेक्स्ट है, लास्ट बचा है मिली मोलर। मिली मोलर विलियन होता है, मिली मोलर होता है थाउजेंड, ठीक है, तो एम बाई थाउजेंड विलियन को कहते हैं मी, मिली मोलर। और ऐसे ही आएँगे बाई मोलर, बाई कह रहा, बाई मतलब दुगना कर देना है तो टू मोल हो जाएगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पेपर में न्यूमेरिकल में आते हैं तो आपको पता होना चाहिए सेमी किसे कहते हैं, बाई किसे कहते हैं, डीसी किसे कहते हैं ना। तो अब आएगा ये, तो इतने फॉर्मूले तो नॉर्मल आपने सुना होगा। अब इसके बाद जो मैं बता रही हूँ ये एनसीईआरटी ट्वेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट है और खासकर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आईआईटी जैम हो गया, नीट हो गया, इसके अलावा आईआईटी हो गया, उन सभी में ये काफी हेल्प करेगा। तो ये है, आपको मैंने एक सॉल्यूशन बना के दिया है, देख लीजिए, ये विलयन बना के दिया है। मैंने कहा ये विलयन है, इसकी मोलरता है एम वन और इसका जो आयतन है कुल कितना है V one ठीक है? मोलरता और आयतन दे दिया गया है प्रारंभिक आयतन है। अब मैंने बोला इसमें मैंने 500 ml पानी मिला दिया, हजार ml पानी मिला दिया, या 700 ml पानी मिला दिया। तो अब पानी मिलाने के बाद, तनुता मतलब पानी मिलाना, पानी मिलाने के बाद विलयन तनु हो जाएगा ना, पानी मिलाते हैं जैसे एक आपने क्या किया, पानी और चीनी का विलयन बनाया है, उसमें जैसे जैसे पानी बढ़ाते जाए विलयन पतला होता जाएगा, पतला मतलब तनु, बताया था मैंने आपको। तो जैसे आप जल मिलाते हैं तो अब एक नया विलयन बन जाएगा क्योंकि पानी ज्यादा हो चुका है इस समय। तो जो ये नया विलयन बना है, ठीक है, तो इसका मोलरता मान लीजिए M2 हो जाएगी और आयतन क्या हो जाएगा, V2 हो जाएगा। आयतन तो बढ़ ही गया, मोलरता में भी चेंज आता है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं तनुता। एक विलयन आपको दिया गया है तो विलयन की मोलरता M1 और आयतन V1 था, लेकिन जैसे ही उसमें मैं पानी मिला दूंगी, ठीक है, आयतन मतलब मैंने पानी मिला दिया, तो पानी मिलाने के बाद जो विलयन बनेगा, ठीक है, उस विलयन की मोलरता कितनी होगी और आयतन कितना होगा। तो ये चेक करने के लिए ये फॉर्मूला हम लगाएंगे। सिंपल है, मान लीजिए प्रारंभिक विलयन के मोलरता M1 और आयतन V1 था, जल मिलाने के बाद उसके अंतिम मोलरता M2 और आयतन V2 हो गया। अब आप सोचेंगे कि आयतन तो बढ़ा, ठीक है, आयतन तो हम मान सकते हैं V2, लेकिन मोलरता में कैसे चेंज हुआ? मोलरता में चेंज होगा, ऑब्वियसली होगा, क्योंकि मोलरता का फॉर्मूला क्या है, M equals to N by V, M equals to N by V। V का मतलब है कि मोलरता जो है आयतन पर निर्भर करती है। अगर आयतन बदल रहा है, V तो आपने कहा ही है, पानी 500 ml और भर देंगे तो आयतन बढ़ जाएगा, तो आयतन बदलेगा तो मोलरता भी बदलेगी, इसको समझ लीजिएगा, ठीक है, दोनों बदलेंगे। तो ये प्रारंभिक वाला है, अंतिम है। तो ऐसी कंडीशन दी हो तब आप क्या करेंगे, तो सिंपल है, देखिएगा एक चीज ध्यान रखिएगा, इस विलयन में क्या मैंने कहीं का कहीं पर बोला कि मैंने इतना विलेय और भर दिया इस विलयन में, नहीं बोला ना। इसका मतलब है जितने विलेय यहां पर थे, जैसे कि मैंने देखिएगा रेड डॉट से दिखाए one two three four five six seven, seven dot यहां दिखाए हैं विलेय और सेवन विलेय यहां भी हैं, बस अंतर है विलेय यहां दूर दूर फैल गए। तो विलेय जो है, विलेय की मात्रा, ठीक है, सॉल्यूट की मात्रा वो दोनों जगह बराबर है, तो विलेय में कोई अंतर नहीं आएगा। विलेय के मोल जिसे हम कहते हैं N1 भी कह सकते हैं, N कह सकते हैं, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। तो मान लीजिए प्रारंभिक विलयन में विलेय के मोल N1 थे, N भी लिख सकते हैं, और अंतिम विलयन में विलेय के मोल N2 थे। अब क्योंकि हमें पता है कि दोनों विलयनों में विलेय में कोई छेड़खानी नहीं कई, नहीं की गई है, विलेय की मात्रा बिल्कुल उतनी है, तो दोनों विलयनों में विलेय के मोल जो होगी, विलेय की मात्रा बराबर होगी। तो मैंने लिख दिया N1 प्रारंभिक विलयन में और N2 जो अंतिम विलयन है, दोनों में विलेय की मात्रा बराबर है, ठीक है। अब जैसा कि हम जानते हैं फॉर्मूला था M इक्वल टू होता है क्या, M इक्वल टू था N अपॉन V था फॉर्मूला, M इक्वल टू होता है N बाई V, molarity का फॉर्मूला। तो मैं क्या करूंगी, V को इधर लेके जाएंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो फॉर्मूला आ जाएगा N equal to M V, आ गया N equal to M V। अब ऐसे हम निकाल देते हैं, अगर N1 की बात की जाए तो N1 की बात करेंगे तो ये फॉर्मूला बन जाएगा एम वन we one. ऐसे अगर मैं एन टू ले लूं इसकी जगह पर तो N two equals to M two V two. तो आपको कुछ नहीं करना है, इस फॉर्मूले में रख देना है N one equals to N two, N one का मान है M one V one equals to N two का मान है एम टू we to. तो ये फॉर्मूला बन गया। अगर कोई विलयन में आप पानी ऐड कर देते हैं, केवल पानी, आप उसको तनु बना देते हैं, पाँच सौ एम एल, दो सौ एम एल जो भी पानी डालते हैं, पानी डालने के बाद जो अंतिम विलयन बचा उसकी मोलरता कितनी होगी, आयतन कितना होगा, वो इस फॉर्मूले से निकाला जाएगा, जिसमें एम वन होगा प्रारंभिक मोलरता, वी वन होगा प्रारंभिक आयतन, एम टू होगा अंतिम मोलरता और वी टू होगा अंतिम आयतन। ये टाइट्रेशन में भी आपके काम आता है। हम्म। तो ये तो था एक दो विलयनों को अगर मिश्रित कर दिया जाए तो उस समय, सॉरी, दो विलयनों में एक विलयन में अगर हम तनुता बढ़ाते हैं, जब बात आएगी तनुता की तो वो फॉर्मूला यूज करेंगे M one V one equal to M two V two. लेकिन अगर बात की जाए कि दो विलयन है, ठीक है, एक विलयन ये है, एक विलयन ये है, दोनों की दोनों अलग अलग चीज हो सकती है, ठीक है, एक विलयन ये है, एक विलयन ये है, इन दोनों को आपस में मिक्स कर दें तो मिक्स करने पर जो विलयन बनेगा उस विलयन की मोलरता कितनी होगी, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। या क्वेश्चन करें कि तीन विलयन रखे गए, एक नमक का, एक चीनी का, पानी का, मतलब अलग अलग चीजों का विलयन बनाए, उन तीनों को अगर मिक्स कर दें तो जो अब विलयन बनेगा उसकी मोलरता कितनी होगी। तो समझ में आ गया, अब जो मिश्रण बनेगा उसकी मोलरता कितनी होगी। अब मिश्रण की बात हो रही है, ठीक है, तो इसको ऐसे समझ आते हैं। मान लीजिए ये विलयन है, ठीक है, और ये ये एक विलयन है, ये दूसरा विलयन है, इन दोनों को मिक्स करके हमें एक मिश्रण बनाने, मतलब एक तीसरा विलयन बनाने, ठीक है, मिश्रण कह सकते हैं। तो इस विलयन के मोल कुछ और होंगे, क्योंकि देखिए विलयन अलग है, नमक का भी हो सकता है, ये चीनी का भी हो सकता है। तो मान लीजिए इस विलयन के मोल एन वन थे और इस विलयन के मोल एन टू थे, सिंपल, ये चीनी का है, ये नमक का है, ऐसे करके मान लीजिए, ठीक है। इस विलयन की मोलरता भी कुछ और होगी, मोलरता इसकी एम वन हो गई, इस विलयन की हो गई एम टू, ठीक है। अब इस विलयन की अगर आयतन कहें तो मान लीजिए एक लीटर लिया है, इसको मैंने डेढ़ लीटर लिया है, कितना ही भी लिख सकते हैं, वी वन we to. तो ये कह रहा अगर इन दो विलयन को मिला दिया जाए तो जो मिश्रण बनेगा उसकी मोलरता कितनी होगी। तो सिंपल है, इस मिश्रण में अगर बात करूं N1 और N2 दोनों को मिला दिया जा रहा है तो कितना बनेगा N1 plus N two. आयतन एक लीटर ये लिया है, डेढ़ लीटर ये लिया है, दोनों को मिक्स कर देंगे कितना हो जाएगा ढाई लीटर, मतलब V one plus V two. लेकिन मोलरता में क्या चेंज आएगा वो भी मैं आपको करके दिखा रही हूँ। वैसे मोलरता भी M one plus M two ही होता है, वो आपको हम करके दिखाते हैं, ठीक है। चलिए इसको डिराइव करके दिखाएंगे कि अगर दो या तीन मिश्रण को या चार मिश्रण को विलयन को आपस में मिला दिया जाए तो जो विलयन बनेगा उसकी मोलरता क्या होनी चाहिए। तो जनरली स्टार्टिंग से बात करते हैं, मोलरता इक्वल्स टू होता है विलेय के मोल बट्टे विलयन का आयतन, ये तो आपको पता ही है। तो मोलरता को एम से शो करते हैं, विलेय के मोल को हम एन से दिखाते हैं, विलयन का आयतन होता है वी, ये तो फॉर्मूला है, बहुत बार पढ़ चुके हैं। तो अब बात हो रही मिश्रण की, ये जो मिश्रण बना है, ये जो विलयन बना है मिक्स करने के बाद, तो इस मिश्रण की मोलरता कितनी होगी। तो हम कह सकते हैं मिश्रण की कुल मोलरता, मिश्रण की ये जो बना है इसकी कुल मोलरता इक्वस टू फॉर्मूला तो वही रहेगा। लेकिन यहाँ पर आ जाएगा, जैसे मोलरता किसकी मोलरता? मिश्रण की कुल मोलरता। वैसे विलेय के इस मिश्रण में विलेय के कुल मोल बट्टे इस मिश्रण में विलेय का कुल आयतन, दस कुल लिख देना है। तो आपको पता है मिश्रण की कुल मोलरता मैंने मान लिया M one plus M two को कैपिटल एम मान लिया, ठीक है, ये मान लिया हमने। तो इक्वस टू विलेय के मोल, विलेय के मोल कितने हो जाएँगे? एन वन ये है, एन टू ये है, तो कितना हो जाएगा विलेय के मोल यहाँ पर? मिश्र मिश्रण में N one plus N two upon विलयन का कुल आयतन यहाँ था एक लीटर, यहाँ था डेढ़ लीटर, कितना हो गया? ढाई लीटर हो गया ना। तो मतलब कैसे निकाला? V one plus V two, तो इन दोनों को ऐड कर दीजिए V one plus V two. अब ये तो आप लगाएँगे फॉर्मूला, अभी मैंने बताया था molarity एम इक्वल टू होता है एन बाई वी होता है, molarity एम इक्वल टू होता है एन बाई वी. तो आप वी को यहाँ लेके जाएँगे तो हो जाएगा N equal to M V, अभी हम पहले भी कर चुके हैं। तो अगर वो एन वन कह रहा है तो फॉर्मूला बन जाएगा एम वन वी वन, ठीक है। और अगर वो कह रहा है एन टू तो आप लिखोगे वहाँ पर एम टू we to. तो ये जो अभी हमने डिराइव किया था, ठीक है, ये जो डिराइव किया था N one plus N two upon V one plus V two में एन वन और एन टू का वैल्यू हम पुट कर लेंगे, ठीक है। तो वैल्यू हो जाएगी M equal to N one plus N two, N one की जगह रख देंगे एम वन वी वन और एन टू की जगह रख देंगे M two V two upon volume में तो कोई चेंज नहीं आएगा V one plus V two. तो ये हो गया जो आपसे पूछा जाएगा जो प्राप्त मिश्रण है उस मिश्रण की मोलरता कितनी होगी, तो ये होगी उसकी मोलरता, ठीक है। ये पहले वाले विलयन की मोलरता और आयतन है और ये दूसरे वाले विलयन की मोलरता और आयतन है और ये आयतन हो गया, ठीक है। अब इन दोनों, इन, इस पूरी वैल्यू को आप कैलकुलेट कर लेंगे तो ये जो एम आ रहा है कैपिटल एम, ये एम होगा इस मिश्रण का, दोनों को इनको मिलाने के बाद, ठीक है। अगर विलयन सिंपल है, ये भी तीन विलयनों को मिश्रित किया जाए, एक नमक वाला, एक चीनी वाला, एक सुक्रो मान लीजिए ग्लूकोज वाला, तीनों को मिक्स कर रहे हैं तो क्या बन जाएगा? ऐसे आप खुद निकाल सकते हैं कैपिटल एम को एम वन वी वन ऐसे बनेगा N one plus N two plus N three upon V one plus V two plus V three. तो इसमें एन वन की जगह M one V one plus M two V two plus M three V three upon V one plus V two plus V three, four होंगे तो प्लस हो जाएगा M four V four plus V V four. कर लेंगे ना इसे, अगर ऐसे एक से ज्यादा, अगर दो से ज्यादा विलयनों को मिश्रित करना हो तो ये फॉर्मूले आपको यूज करने हैं। ये दो विलयनों के लिए है, ये तीन विलयनों के लिए। अंतर समझ में आया होगा, M one V one equal to M two V two होता है जब तनुता यूज करते हैं, और ये वाला फॉर्मूला तब यूज करेंगे जब दो अलग अलग टाइप के विलयनों को आपस में मिक्स करेंगे या तीन अलग अलग टाइप के मिश्रणों को, विलयनों को आपस में मिक्स करेंगे और कुल मोलरता पता करनी होगी। अब यहाँ भी मैंने लिख दिया है क्योंकि हमारा जो फॉर्मूला था मोलरता, मोलरता equal to N upon V होता है। और मैंने बोला था चार्ल्स के नियम के अनुसार आयतन जो है वो निर्भर करता है ताप पर, मतलब ताप बढ़ाएँगे तो आयतन बढ़ेगा, ताप कम करेंगे तो आयतन कम होगा, है ना। तो मोलरता के फॉर्मूले में भी आयतन आ रहा है, इसका मतलब है कि ताप बढ़ाएँगे तो आयतन बदलेगा और आयतन बदलेगा तो मोलरता बदलेगी। तो लिखा हुआ है मोलरता ताप पर निर्भर करती है क्योंकि मोलरता के सूत्र में वी आयतन उपस्थित है, जो कि चार्ल्स के नियम के अनुसार ताप पर निर्भर करता है, मतलब ताप बदलते हैं तो वी बदलता है। तो इसको ज्यादा हमें डिस्कस नहीं करना है। नेक्स्ट है मोलैलिटी। मोलैलिटी, मोलैलिटी एक अलग टर्म आ गया। अभी तक मैंने जितने भी पढ़ाए हैं उसमें सभी में एक ही ट्रिक काम कर रही थी, ऊपर विलेय लिखो नीचे विलयन लिखो, ऊपर विलेय नीचे विलयन, यही तो थी ट्रिक। लेकिन अब थोड़ा सा चेंज होगा, क्योंकि चेंज क्या होना है, यहाँ पर एक नया शब्द आ जाएगा, विलयन को हम हटा देंगे और नया शब्द आएगा विलायक, ठीक है। तो यहाँ पर विलेय और विलायक की बात की जाएगी। तो सिंपल है, देखिएगा डिफरेंस क्या है। मैंने एक किलो, वहाँ क्या लिया था, एक लीटर मोलरता में एक किलो, और जैसे केजी आता है, ग्राम आता है, तो आप समझ जाते हैं कि वो द्रव्यमान दिया है। तो एक केजी द्रव्यमान विलायक में, जिसमें हम घोल रहे हैं, विलायक में कितना विलेय घुला है, विलेय के कितने मोल घुले हैं, उसी को कहते हैं मोललता। तो डेफिनेशन होगी एक केजी विलायक में घुले विलेय के मोलों की संख्या मोललता कहलाती है। सिंपल, ठीक है। मोललता को स्मॉल एम से दिखाते हैं। तो फॉर्मूला हो गया मोललता इक्वल्स टू, ऊपर तो विलेय रहता ही है, वो ट्रिक लगेगी लगेगी, ठीक है, लेकिन विलेय के मोल कह रहा है, वही डेफिनेशन सेम है मोलरता और मोललता में, अंतर केवल इस इतना ही है कि वहाँ हमने लीटर कहा था, यहाँ केजी कह रहे, वहाँ आयतन की बात हो रही थी, यहाँ द्रव्यमान की बात हो रही, वहाँ विलयन की बात थी, यहाँ विलायक की बात है, बस, ठीक है। तो ऊपर हो जाएँगे विलेय के मोल, क्योंकि विलेय के मोल डाल रहे हैं, अपॉन नीचे क्या है विलायक, तो विलायक का केजी में द्रव्यमान। तो मोललता को स्मॉल एम से दिखाते हैं। डिफरेंस याद रखिएगा, molarity, मोललता जो मोलरता होती है उसको कैपिटल एम से दिखाते हैं, मोललता molality इसको स्मॉल एम से दिखाते हैं। इक्वल्स टू विलेय के मोल को एन वही रहेगा, और विलायक का द्रव्यमान, जब मैंने पहले बताए थे ना आपको डब्ल्यू बाई डब्ल्यू फॉर्मूला या जो भी बताए थे डब्ल्यू बाई बी, तो उसमें मैंने आपको बताया था विलेय को हम डब्ल्यू वन मानते हैं और विलायक का द्रव्यमान डब्ल्यू टू मानते हैं, बताया था ना। तो यहाँ भी हम वही रख लेते हैं, थोड़ा इजी हो जाएगा, ठीक है। विलेय के मोल एन अपॉन विलायक का द्रव्यमान, ये सेकंड में आ रहा है तो डब्ल्यू टू लिख देंगे। आप कोई भी सिंबल यूज कर सकते हैं, आप, आपकी इच्छा, ठीक है। तो एन जो है वो विलेय के मोल है, तो विलेय के मोल को लिखते हैं W upon G M M. तो खाली डब्ल्यू ना लिखें, विलेय पहले आ रहे हैं तो विलेय का द्रव्यमान हम लिखते हैं डब्ल्यू वन, जैसे विलायक का लिखते हैं डब्ल्यू टू। तो एन इक्वल टू हो जाएगा डब्ल्यू बाई एम की जगह आप लिखेंगे W one upon G M M one.
इंटू विलायक का द्रव्यमान हो जाएगा गुणा केजी। तो अंतर आपने देखा होगा वहाँ पर यही था W one upon G M M one into यहाँ, वहाँ पर क्या था मोलरता में? वी लीटर में, यहाँ डब्ल्यू टू के जी में, यहाँ पर विलायक का है, वहाँ विलयन का था। तो ये फॉर्मूला तो हमारा आ चुका है। अगर केजी ना दिया हो, आपको ग्राम में दिया हो, तो ग्राम में दिया होगा तो आप केजी को बदलेंगे ग्राम में, तो एक किलो में कितने हो जाएँगे? हज़ार ग्राम, तो हज़ार से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये तो आप कर लेंगे। तो इसमें बता दे रही हूँ, इसमें जो है डब्ल्यू वन, इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें डब्ल्यू वन है विलेय का द्रव्यमान और जी और डब्ल्यू टू है विलायक का द्रव्यमान ग्राम में, upon G M M one जो लिखा है जी एम एम लिख सकते हो, ग्राम मोलिकुलर मास, ग्राम आणविक द्रव्यमान या विलेय का अणुभार कह सकते हैं। नेक्स्ट है, एक बार आप खुद देखिए कि जो मैंने मोललता का फॉर्मूला आपको दिया है, एक बार देख लीजिए, जो मैंने मोललता का ये फॉर्मूला आपको दिया है, क्या इसमें कहीं पर वी आ रहा है? वी नहीं आया ना वी, ठीक है, तो इसमें आ जाते हैं एक बार। तो आपने देखा कि जो मोललता है उस मोललता के फॉर्मूले में वी कहीं नहीं आ रहे हैं, ठीक है, आयतन नहीं आ रहे हैं। तो इसका मतलब है मोललता ताप पर निर्भर नहीं करती, क्योंकि ताप जो है वो डब्लू द्रव्यमान को कभी चेंज नहीं करता। अगर मैं कहूँगी 10 किलो चीनी ली है तो ताप से कोई प्रभावित नहीं होगी, लेकिन आयतन में वो चेंज करता है, लेकिन द्रव्यमान में कोई चेंज नहीं करता है ताप, ठीक है। तो क्योंकि मोललता में आयतन नहीं आ रहा है, वी नहीं आ रहा है, इसलिए हम कहेंगे मोललता पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो इसको ध्यान रखना कि मोस्टली जितने भी हमने पढ़े हैं, मोस्टली कह रही हूँ सारे नहीं, जिनमें वी आया है, वी मतलब आयतन की बात की गई है, वो ताप से प्रभावित होते हैं, लेकिन जिसमें वी नहीं आया है वो ताप से प्रभावित नहीं होते। जैसे W one upon W two into hundred, W by W percent वाला फॉर्मूला। इसके अलावा मोललता, ठीक है, मोललता में भी डब वी नहीं आ रहे हैं, इसलिए वो क्या होगा, ताप पर डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। मतलब ताप से प्रभावित नहीं होता, ऐसा कोई क्वेश्चन आ सकता है न्यूमेरिकल आपके या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि इनमें से कौन सा वो सांद्रता का प्रदर्शित करने की विधि है जो ताप पर निर्भर नहीं करती, तो मोललता है। तो एक मोलल किसे कहेंगे? मोलल नाम से ही लग रहा है एक मोल, एक मोल किसके विलेय के, किसमें घुले होंगे? यहाँ पर द्रव्यमान होती है, विलायक की बात होती है किलो में। तो एक मोल को जब हम एक किलो विलायक में घोल देंगे तो उसको कहेंगे एक मोलल विलयन। पाँच मोलल विलयन, जब पाँच मोल विलेय को एक किलो, वो रहेगा यूनिट वही, एक किलो विलायक में घोल देंगे तो उसको कहेंगे पाँच मोलल विलयन। अब मैं एक फॉर्मूला और बता देना चाहती हूँ, न्यूमेरिकल में बहुत यूज करना है हमने इसे, ठीक है। घनत्व डेंसिटी इक्वल टू होता है द्रव्यमान बट्टे आयतन, मास अपॉन वॉल्यूम। तो द्रव्यमान को डब्ल्यू से दिखा सकते हैं, दिखाते ही हम, और आयतन हो जाएगा वी। तो कहीं पर ऐसा हो सकता है कि हमें W ना दिया हो तो उस समय हम घनत्व दिया हो तो घनत्व और आयतन दिया हो तो आप W निकाल लेंगे कैसे? W equal to density D into V तो हम जब न्यूमेरिकल करेंगे तो मैं आपको बताऊँगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम देखते हैं कि ये मोलरता और मोललता में रिलेशन क्या है, मोलरता और मोललता में रिलेशन। तो क्योंकि मोलरता का फॉर्मूला है molarity equal to N by V और मोललता इक्वल टू होता है N by W two. N equal to W two क्यों लिखा मैंने? एन एन की जगह पर आप क्या रखोगे? एन इक्वल टू विलेय का विलेय का द्रव्यमान बट्टे विलेय का ग्राम अणुभार। तो एन इक्वल टू अगर मैं इसको ओपन करूँ तो डब्ल्यू, ये भी तो लिख सकते हैं ना, N equal to W one upon G M M one. Formula बन गया ना, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हैं। तो इसकी जगह पर हम ये रखेंगे W one upon G M M one into W two, formula बन गया ना। ये दोनों इसको लीटर में लिया है, इसको किलो में लिया है अभी, ठीक है, इसलिए हज़ार से मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो देखिएगा molarity equal to N by V और मोललता equal to N by W, ठीक है, वहाँ आयतन और यहाँ विलायक का द्रव्यमान। अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक को समीकरण दो से भाग दे दो, विभाजित कर दो, तो m बट्टा एम वन हो जाएगा, वैसे इतना बट्टे इतना हो जाएगा, तो m बट्टा M one equal to N V बट्टे एन एन बाई डब्ल्यू हो गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, एन बाई डब्ल्यू ऊपर उलट जाएगी भिन्न, आपको करना आता ही है, डब्ल्यू टू ऊपर आ जाएगा, एन नीचे, तो एन से एन कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हुआ तो क्या बचा, M upon M molarity upon मोललता, मोलरता बट्टे मोललता equals to W two upon V. तो ये रिलेशन आ गया। अगर मोलरता मोललता दी गई हो आपको डब्ल्यू, डब्ल्यू डब्ल्यू टू क्या है, विलायक का द्रव्यमान, और वी क्या होता है, विलयन का आयतन, ये दिया हो तो इनमें से कोई एक चीज निकालने के लिए आ सकती है, तो इससे भी कर सकते हैं फॉर्मूले से। याद नहीं भी करना है तब भी आप सिंपल तरीके से कर लेंगे, फॉर्मूला नहीं तो थोड़ा जल्दी करने के लिए फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो उसी फॉर्मूले को मैं एक बार थियोरेटिकल बोल रही हूँ। कैपिटल एम मोलरता अपॉन स्मॉल एम मोललता इक्वल्स टू डब्ल्यू टू विलायक का द्रव्यमान अपॉन विलयन का आयतन, ठीक है। चलिए इससे निकाल सकते हैं। इसके अलावा एक फॉर्मूला और था, मोललता इक्वल्स टू विलेयता गुणा दस बटे आणविक भार। जब हम इस यहाँ तक पहुँच जाएँगे तब ये बताऊँगी, आप लिख सकते हैं, बट इसको आपको यूज करने की अभी जरूरत नहीं है, अभी ये आएगा ही नहीं। जब आएगा तो मैं कैसे आया मैं एक्सप्लेन कर दूँगी, ठीक है। अब लास्ट हम टर्म पढ़ रहे हैं Formality, इसके बारे में आपको बहुत कम ही मिलेगा, मतलब नेट में भी कम मिलेगा, क्वेश्चन ट्वेल्थ में तो नहीं है ये टॉपिक। नॉलेज हो जाती है तो उसमें कोई नुकसान नहीं है, आपको सीखना चाहिए, आपके पास टाइम है, आप कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्मलता की बात करते हैं, Formality इसको कहते हैं, इसको इंग्लिश के कैपिटल एफ लेटर से शो करते हैं। अब देखिएगा Formality क्या है। फॉर्मलता, Formality सेम molarity जैसा होता है, मोलरता के समान होता है। अंतर क्या है, वहाँ पर हम कहते हैं विलेय के मोल ग्राम में मोल, जो कि एक लीटर विलयन में घुले हों। यहाँ भी सेम वही है, एक लीटर विलयन में घुला होना चाहिए, लेकिन क्या यहाँ पर एक शब्द आ जाएगा फॉर्मूला। वहाँ बोला था मैंने विलेय के मोल, सिंपल बोल दिया था विलेय के मोल, यहाँ पर बोलना है ग्राम फॉर्मूला। तो विलेय के वे ग्राम फॉर्मूला, जैसे फॉर्मलता लग रहा, फॉर्मलता शब्द से ही आपको फॉर्मल फॉर्मूला शब्द लिखना ही लिखना है, फॉर्मल शब्द लिखना ही लिखना है। विलेय के वे ग्राम फॉर्मूला, जैसे वहाँ बोला था विलेय के वे मोल ग्राम द्रव्यमान, तो विलेय के वे ग्राम फॉर्मूला जो कि एक लीटर विलयन में घुला हो, फॉर्मलता कहलाता है। तो फॉर्मूलता इक्वल टू हो जाएगा विलेय का ग्राम फॉर्मूला द्रव्यमान, फॉर्मूला हो गया, फॉर्मूला द्रव्यमान बट्टे विलयन का आयतन। फॉर्मलता को एफ से दिखाते हैं इक्वल टू, जैसे वहाँ हम यूज कर रहे थे formula capital M equal to N upon V, यहाँ पर लिखोगे एन एफ। सेम होता है, मैं बार बार कह रही हूँ कोई डिफरेंस नहीं है, केवल यहाँ पर फॉर्मूला शब्द लिख देना है। डिफरेंस क्या होगा, डिफरेंस जब आप न्यूमेरिकल करेंगे तब आएगा, ठीक है। तो इसको एन एफ लिख देना, वहाँ खाली एन लिखा था या एन एफ, ये हो जाएगा मोल, किसमें, फॉर्मूला मोल कह सकते हैं, फॉर्मूला मोल बट्टे आयतन। तो formula mole N F equals to वही हो जाएगा, जैसे एन का मान होता है W by G M M, वो होता है gram M M, gram molecular mass, gram आणविक द्रव्यमान, यहाँ पर आप लिखोगे जी एफ एम या जी एफ डब्ल्यू। वहाँ होता है ग्राम मॉलिक्यूलर मास, यहाँ होता है ग्राम फॉर्मल द्रव्यमान, ग्राम फॉर्मल द्रव्यमान गुणा वी आयतन, ये अभी लीटर में ही है, ठीक है। अब लीटर को बदल लेते हैं एम एल में, तो हजार से गुणा कर लेंगे तो फॉर्मूला बन जाएगा फॉर्मलता equals to W upon G F W into V milli में इंटू हजार। तो अंतर केवल इतना ही था, वहाँ पर हमने W by G M M लिखा था, इतना ही फर्क था, लग रहा होगा। यहाँ ग्राम फॉर्मल द्रव्यमान, वहाँ था ग्राम आणविक द्रव्यमान, वहाँ अणु की बात होती है, यहाँ अणु टूट जाता है। अब मैं आपको रीजन भी बता रही हूँ, देखिएगा। डब्ल्यू है विलेय का द्रव्यमान, ठीक है, जी एफ डब्ल्यू विलेय का ग्राम फॉर्मूला द्रव्यमान कहते हैं, अणुभार भी कह सकते हो, और वी होता है विलयन का। इतना नहीं तो आपको पता है, कुछ अलग से नहीं बताया, अब मैं बता रही हूँ आपको। हम्म तो जब सारी चीजें चेंज है, मतलब सेम है, तो मोलरता फॉर्मलता में फर्क तो हमें कुछ लगा ही नहीं, आप यही कहोगे तो फर, फर्क है, चेंज तो होगा कुछ ना कुछ। तो चेंज क्या है, फॉर्मलता का प्रयोग सान्द्रता ज्ञात करने के लिए फॉर्मलता का प्रयोग तब किया जाता है जब बात हो आयनिक ठोसों की, जैसे NaCl, KCl, ठीक है, KBr, इस टाइप के आयनिक ठोसों की जब हम बात करेंगे CHCl, तो उस समय हम फॉर्मलता का यूज करेंगे। मोलरता की बजाय फॉर्मलता यूज करना ज्यादा सही रहेगा। जैसे कि क्या अंतर है वो भी मैं बता देती हूँ। फॉर्मलता शब्द का प्रयोग, फॉर्मलता सांद्रता ज्ञात करने का प्रयोग हम करेंगे आयनिक ठोसों के लिए, जैसे कि NaCl, KCl, Na2CO3, ठीक है, ऐसे आयनिक ठोसों के लिए। तो जैसे कि मैं बता रही हूं आपको, NaCl में मैंने बोला NaCl का विलयन है, उसमें एक फॉर्मल NaCl विलयन है। क्या बोला, एक फॉर्मल NaCl विलयन। तो इसका एक फॉर्मल NaCl विलयन का मतलब है एक लीटर विलयन NaCl के विलयन में एक फॉर्मल NaCl है। क्या बोला? एक लीटर विलयन में, जो कि नमकीन पानी का बना है, एक एक लीटर विलयन में एक फॉर्मल NaCl है। जैसे एक मोल बोलते थे ना, एक मोल विलेय के हैं, वैसे यहाँ पर मैं बोलूँगी एक फॉर्मल विलेय का है। तो एक फॉर्मल में डिफरेंस क्या है, देखिए यहाँ क्या होता है, आयनिक ठोस आपको पता है पानी में घोलने पर तुरंत आयनों में टूट जाते हैं, पता है सबको। तो NaCl को भी जैसे मैं पानी में घोलूँगी तो Na पॉजिटिव अलग हो जाएगा, Cl नेगेटिव अलग हो जाएगा, ठीक है। ये दो आयनों से मिलके बना था, तो इसका कुल द्रव्यमान एफ जी एफ डब्ल्यू ये तो वही है अट्ठावन दशमलव पांच। लेकिन यहाँ पर आपसे बोला जाए कि फॉर्मलता, तो आयनों की फॉर्मलता कितनी है, तो आयनों की फॉर्मलता वन ही मानी जाएगी कि दोनों को ऐड किया जाता है यहाँ पर, जो इसके आयन अलग हो रहे हैं, कैटायन अलग, एनायन अलग, दोनों को वन माना जाता है कुल मिला के। तो मतलब हम कह सकते हैं फॉर्मलता में हम कुल सांद्रता देखते हैं, मतलब जो विलेय है विलेय की कुल मात्रा को देखा जाता है, कुल मात्रा को। तो कुल मात्रा अगर देखें Na और Cl की कुल मात्रा, तो ये एक फॉर्मल से ही बना है, तो ये जो आयन बने होंगे इन आयनों को मिला के सोचिए कितना होगा, एक फॉर्मल, ठीक है। लेकिन अब मोलरता में क्या फर्क है, अगर आपको किसी आयन के लिए मोलरता निकालनी हो, जैसे NaCl अभी एक मोलर है, लेकिन जैसे ही ये डिसोसिएट होगा, क्योंकि मोलरता आयनों के बारे में बात नहीं करता, लेकिन जैसे ही ये डिसोसिएट होगा, टूटेगा, तो Na पॉजिटिव अलग हो जाएगा, Cl नेगेटिव अलग। तो उस समय ये कहता है कि एक एक मोलर NaCl विलयन जो है टूटने के बाद एक मोलर Na पॉजिटिव आयन देता है और एक मोलर Cl नेगेटिव आयन देता है। मतलब जब वो टूटा नहीं था तो एक मोलर था, लेकिन जैसे उसको पानी में डिसोसिएट कर दिया गया है तो विलयन में कुल मोलर कितने हो जाएँगे, टू मोलर। अब आया समझ में क्या फर्क है? फॉर्मलता में, फॉर्मलता में ठोस ठोसों के लिए माना जाता है, लेकिन यहाँ पर कुल कुल फॉर्मल जो यहाँ पर बनते हैं, कुल मोल जो बनते हैं फॉर्मल मोलर, ठीक है, फॉर्मल माने जाते हैं मोल, वो एक ही माना जाएगा टूटने के बाद भी, लेकिन यहाँ चेंज हो जाता है। यहाँ टूटने के बाद जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल दूसरा लूं, Na2CO3 ले लूं, टूटने के बाद ये बन जाएगा टू Na पॉजिटिव और ये बन जाएगा CO3 to negative, यही तो बनेगा। तो यहाँ पर अगर मैं मोलरता की, तो हम क्या बात करेंगे, तो यहाँ पर हम बात करेंगे जैसे कि Na2CO3 को ब्रेक कर रहे हैं, टू Na पॉजिटिव और CO3 नेगेटिव. अगर मोलरता की बात करूं तो मैं कहूंगी एक मोलर मैंने Na2CO3 का विलयन लिया, तो टूटने के बाद इसने कितने बना दिए, दो बना दिए ना, दो मोल बनाए किसके, सोडियम के, और एक मोल बनाया कार्बोनेट का। लेकिन अगर मैं फॉर्मलता की बात करूं तो मैं कहूंगी एक फॉर्मल विलयन हमने लिया था Na2CO3 का, जो टूटने के बाद इसने कितना बनाया, एक फॉर्मल टू Na पॉजिटिव और CO3 टू नेगेटिव. समझ में आया? फॉर्मलता की बात की जाए तो फॉर्मलता में कुल कुल आयन जो बने हैं उन सबको एक साथ माना जाता है, मतलब कुल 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 विलेय देखे जाते हैं। और अगर हम बात करें मोलरता की, तो मोलरता में जितने आयन अलग अलग हो गए हैं उन अलग अलग आयनों की मोलरता अलग अलग चेक की जाती है इसमें, और फॉर्मलता में आयन जो भी बने हैं उनको इकट्ठा चेक किया जाता है।
तो फॉर्मलता में अणु की नहीं, आयनों की बात की जाती है, ठीक है। और मोल, मोलरता में ज्यादातर नाम से ही लग रहा मॉलिक्यूल की बात की जाती है, अणुओं की बात की जाती है। और फॉर्मलता जो होता है वो आयनिक ठोसों के लिए बात होती है, तो ये आयन टूट जाते हैं। आयन टूटने के बाद भी अपनी फॉर्मलता को मेंटेन करके रखते हैं। लेकिन मोलरता में ऐसा नहीं होता। अगर आयनों के लिए मोलरता निकालेंगे तो आयन जैसे ही टूटेंगे, ये कंपाउंड जैसे आयनों में टूटेगा, मोलरता में चेंज आ जाएगा, ठीक है, मोल बदल जाएंगे। तो आज हमने पढ़ लिया है बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें जो कि आप लैब में यूज़ करेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी यूज़ करेंगे, और साथ ही साथ आप लोग आगे जो ट्वेल्थ पास होने के बाद स्टूडेंट को चाहिए बीएससी करेंगे या जो भी करेंगे, वहाँ आपको सभी को ये हेल्प करेगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट भी करें, सब्सक्राइब तो करा ही होगा आपने, और जिसने नहीं किया है तो वो कर लीजिए। और साथ ही साथ आप शायद नोटिफिकेशन बेल को बजाना भूल जा रहे हैं क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिल नहीं पा रहे हैं, तो आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर बजाएं बजाएं और साथ ही अपनी ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में इसे शेयर करें। तो नेक्स्ट वीडियो जो हमारी रहेगी वो मोलरता पर आधारित न्यूमेरिकल्स पर रहेगी, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं, इसको मैं ट्रिक्स से भी बतानी है वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आज के लिए इतना ही। Keep watching, keep loving, keep sharing and bye bye.